हेलो दोस्तो स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल राम नीर क्लासेज में गणित की उपचारत्मक शिक्षन की कारे पुस्ति का कक्षा नौ के कारे पत्रकों को हम हल कर रहे थे इस वीडियो में आपको बताऊंगे कारे पत्रक 23,24,25 का हल पहले हमने 22 तक कारे पत्रकों को हल कर रखा है तो अगर आपको देखना है तो आप चैनल पेच पे जाके देख सकते हैं चली देखते हैं कारे पत्रक 23 का हल विशेवस्तु है एक चरवाले समीकरण अधिगा हुए क्रिया पद एवम इस्थानापन्द विधी समीकरण हल करना तो देखिए प्रश्नकरमांग एक है समीकरण 12P-5 बराबर 25 को हल कीजिए तो यह क्रिया पद हो जाएगा 12P-5 बराबर 25 तो प्रतम चरण के दोनों पक्षों में 5 जोडने पर दोनों पक्षों में 5 जोडेंगे तो यह हो जाएगा 12P बराबर 30 क्योंकि प्लस माच और माइनस 5 आपस में गट जाएगे दिती चरण में देखिए दोनों पक्षों में 12 का भाग दिया है तो यह 12 का भाग यहां से 12 से 12 चला जाएगा तो पी बचेगा और 30 बटे बारा करे सक्रेंगे 5 का पक्षण किया तो माइनस का 5 था प्लस का 5 हो गया 12P बराबर 25 प्लस 5 हो जाएगा 12P बराबर 30 हो जाएगा थीजए 12 चोंकि 12 था पर बारा फिर यहां गुडे में था इस पक्ष में गया तक बटे में हो गया पीवराबर भाग लगा देजिए चेके पाड़े तो यहाँ पर देखे क्या होगा, 3P plus 12, दोनों पक्षों मिं 12 को घटाया है, माइनस बारा माइनस बारा किया है, तो यह दोनों कट जाएंगे, 3P बराबर माइनस की बारा बचेगा, तो दोनों पक्षों में पिर यहाँ पर आप तीन कर दीजçosिएगा बच़ा, तो दोनों बख्ष में 3 का भाग दिया तो P बटा 3 बराबर माइनस के 12 बटे 3 तो यह उतर जाएगा P बराबर माइनस के 4 अब इस्थानापन विदी देखिए 3P प्लस 12 बराबर 0 तो 12 का इस्थानापन ने किया यानि कि 12 प्लस का था यहाँ पर इस बख्ष में जाएगा तो माइनस हो जाएगा तो यह जाएगा 3P बराबर माइनस के 12 P बराबर हो जाएगा माइनस के 12 बटे 3 और P बराबर हो जाएगा माइनस के 4 यह आपका कॉशन नमर 2 का पहला हो गया दूसरा देखते हैं क्रियापद है 3X पटे 4 बड़ाबर 6 अब दोनों पक्षों में 4 का गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा कि 4 से चार कड़ गया 3X बड़ाबर 24 और फिर क्या करेंगे दोनों पक्षों में 3 का भाग दिया तो X बटा तीन या और 24 बटा तीन या 3 कर लीजिएगा एक्स बराबर आट उत्तर आ जाएगा इस्थानापन विदी से देखिए चार का स्थानापन ने किया यानि चार का पक्स चेंज किया चार भाग में है तो पक्स चेंज होते हैं इस एक्स गुणे में चला जाएगा तो तीन एक्स बराबर चेंटू चार हो जाएगा तीन एक् एक स्थाना पन विदी से देखिए इसको चार का स्थाना पन किया यानि कि चार यहां पर प्लस का था तो यह यहां चला जाएगा तो 5 गुणा x-1 पराबर 34-4 हो जाएगा 5 गुणा x-1 पराबर 30 और फिर दोनों पक्षों में हमने क्या किया है यह 5 का स्थाना पन किया इधर तो 30 बटे 5 किया है इसलिए यह x-1 पराबर 30 बटे 5 है x-1 पराबर 6 हो जाएगा x पराबर हो जाएगा 6 प्लस एक क्योंकि एक माइनिस का था इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा x पराबर 7 उत्तर आ जाएगा दूसरे प्रश्चन का देंगे तो देखी यह तो कड जाएगा फिर पि-5 बराबर दीने कम 3 ہے थो पी माइनस पांच बराबर माइनस के 7 दोनों पक्षों में 5 जोडेंगे तो यह कड जाएगा आपस में यह ₹ 5 जोडेंगे तो माइनस के 7 प्लस-5 एक संख्या minus के संख्या plus की है तो plus minus हो हुजता है माइनस और निशान आता है बड़ी संख्या का तो माइनस के साथ और प्लस के 5 है तो 7 में 5 गये तो 2 आएगा स्लीस का 2 आएगा पी बराबर-2 पिर तीन गुणा मै wybांण है तो यहां स्थै harbor का तो यह भाग मर्स चलाएगा तो पी माइनस भाबर माइनस स्था सथी पर-1 के तो आगए देखिए पर पिस हों गया है पहले 25 बताऊंगे ठीक है तो चुछाई देखिए फिशोपष्ट है एक चरावाले खाशर एक तो यहां से देखिए तक जगह कम थी इसलिए मैंने पास-पास लिखा है अकर दिख नहीं रहा है तो प्लीज सुनकर इसको हल कर लें किसी त्रिभुच की तीनों बुजाएं एक्समाप की है और उसका परिमाप 21 सेमी है तो प्रतेक बुजा की माप क्याद कीजिए तो यह दे एक्स प्लस एक्स प्लस एक्स कितना हो गया तीन एक्स तो तीन एक्स बराबर 21 हो जाएगा एक्स बराबर क्या होगा 21 बटे 3 यह 21 भागी 3 लिखा है मैंने तो एक्स का मान हो जाएगा 7 दूसरा है किसी त्रिभुच की दो बुजाएं की माप y सेमी हैं तीसरी बुजा अन् कि तीन बुजाएं होती है तो हमें करना है यहां पर माइनस चार क्यों कि दो बुजाओं की माप पता नहीं है ठीक है तो तीसरी बुजाओं अन्य दो बुजाओं से चार सेमी कम है तो यहां दो बुजाओं तो वाय थी तो और तीसरी बुजाओं वो दूसरी बुजाओं से चार कम है तो यहां पर वाय माइनस चार है तीसरी बुजाओं और यह जो वाय है यह पहरी दो बुजाओं हैं सम्मेले दुरूप से तो इसको हम लिखेंगे वाय प्ल था फिर यहां चार का पक्षांतरन करेंगे इधर तो दो बराबर 32 प्लस चार हो जाएगा थीक है तो दो बढ़ाबर क्या होगा 32 4 कितना हो तो 36 अब यहां देखिए तो य बराबर 36 तो य बराबर क्या होगा 36 बटे 2 36 बठे दो कितना होगा 18 vaikaman 18 आ गया तो 2 भुजाएं थी वो 18 ओगई तो 1 बुजा क्या होगई 9 से मी 9 से मी और जो तीसरी भुजा है वो y-4 थी तो vaikaman 28 आ आ है 18 में से 4 गए तो 14 ठीक है अपको 18 में से 4 गए तो aja पर देखिये 18 मैं से 4 गज़ 14 तो 1 बुज़ 9 दूसरी बुज़ 9 और 3 बुज़ 14 से में आ जाएगी आगे देखिए Q3 एक त्रिबूज का शेत्रिफल 16 cm2 है यह तो त्रिबूज का आधार उसकी उचाई का आधा है तो त्रिबूज का आधार ग्याद कीजिए तो यहाँ पर हमें शेत्रिफल दिया है और त्रिबूज का आधार उसकी उचाई का आधा है यहनि कि आधार आधा है तो हमें उचाई को मानना पड़ेगा तो मैंने यहाँ पर देखिए मान लिया है माना की त्रिबूच की उचाई है X cm अब आधार कितना हो जाएगा उचाई का आधार हो जाएगा X बटा 2 cm अब इसको हल करेंगे हल कैसे करेंगे देखिए कि त्रिबूच का शित्रिफल क्या होता है 1 बटा 2 गुणा आधार गुणा उचाई तो आपको करना में देखें करके बताती हूं एक बटा दो गुणा आधार कितना था एक्स बटा दो गुणा उचे किती एक्स इसको आपको हल करना है यह हो जाएगा एक्स गुणा एक्स बटे दो इंटु दो तो यह हो जाएगा एक्स गुणा एक्स एक्स स्क्वार दो दू स्कॉर्ट तो शोलह बराबर क्या होगा एक्स स्कॉर्ट बटे चार तो एक्स स्कॉर्ट क्या होगा देखिए 4 हाँ पर 16 में पक्षांत्रन होगा उस पक्ष में तो सोला गुणा चार और एक सुक्वार बड़ाबर वग्ना चार जोर Àक इंधे Caitlin तो हमें क्या पूचा था एक्षक अधार ग्याद कीजिये पूच का इच्पराद दो ऐसका मंजी आग tweeting रिखाए यहीं चैन्टीमिटर देखल देख लिएगा यहाँ पर चोथा है आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई की तीन गुनी है यदि आयत का परिमाप 48 cm है तो उसकी लंबाई ग्याद कीजिए अब देखिए आयत की चोड़ाई को मानना है क्योंकि लंबाई चोड़ाई की तीन गुनी है तो चोड़ाई पता होगी तभी हम लंब प्लस चोड़ए, तो करेंगे 2 गुणा 3X plus X, तो 2 गुणा 3X plus X क्या होगा? 3 दूनी 6X plus 2X, तो कितना था? यह आपको बत्या गया है, 48 cm है, तो 48 बराबर 6X plus 2X, 6X plus 2X कितने X होगे? 8X, 8X बराबर 48 है, तो X बराबर क्या हो जाएगा 48 बराबर 6 cm अब पूछाए कि लंबाई क्या होगी तो चोड़ाई की 3 गुणा है चोड़ाई को अमने X मान आए X का मान 6 आया है तो 3 गुणा 6 करेंगे तो 6 तिया 18 cm आ जाएगा यानि कि X का मान आगया 6 और लंबाई का मान आगया 18 ठीक है यहां लिखा हुआ है ध्यान से देखिएगा फिर पांचवा प्रशन है त्रिबूच के 3 कोणों का अनुपाद 2 अनुपाद 3 अनुपाद 5 है तो प्रत्य कोण का मान समिक्रण विदी से हल कीजिए अब देखिए दो लाइनों में इस प्रशन का हल नहीं कर पा रही थी इसलिए मैं आपको यहां पर साप सुतरा बताओं कि क्योंकि आपको नजर नहीं आएगा अगर मैं छोटा छोटा लिख दूँगी तो पांचों प्रशन का उतर देखिए माना कि त्रिबूच के तीनों कौन 2x 3x और 5x हैं तो त्रिबूच के तीनों कौनों का यह कितना होता है 180 डिगरी होता है तो उसी को अधर मान के चलेंगे 2x प्लस 3x प्लस 5x बराबर 180 यह हो जाएका 10x बराबर 180 बटे 10 x बराबर प्लस बराबर 54 डिगरी और तीसरा कौन था 5x तो 5 गुण 18 बराबर 90 डिगरी उतर आ जाएगा ठीक है पांचों सवाल आ हो गया है आपका चले देखते हैं चटा सवाल उस वर्ग की भुजा ग्यात कीजिए जिसका परिमाफ 16 सेंटीमेटर है तो यह तो बहुत छोटा सवा देखेंगे सात्वा है तीन क्रमागत संख्याओं का योग 49 है तो तीनों संख्याओं ग्यात कीजिए इसका उत्तर बताती हूं इसका उत्तर है माना कि तीन क्रमागत संख्याओं क्रमश्य एक्स एक्स प्लस एक और एक्स प्लस दो है प्रश्णा अनुसर क्या है तीनों का योग 49 है यानि कि तीनों को जोड़ना है x plus x plus 1 plus x plus 2 बराबर 49 अब देखे 3x plus 3 बराबर 49 होगा 3x बराबर 49 मैनस 3, 3x बराबर 36, x बराबर 36 बटे 3 और x बराबर 12 आ गया यानि कि देखे मैंने यहाँ पर स्थाना पनविदी का उपयोग किया है आप गबरायेगा नहीं यह जो 3 plus का था वो इदर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा और यह 3 यहाँ पर जो गुणे का था वो इस पक्ष में जाते ही भाग का हो जाएगा इसलिए यह x बराबर 12 उत्तर आया है अब हमारे को क्या गयात करना है आप गयात करने तो पहली संख्या x थी तो x 12 एक प्लस एक तो बारा प्लस एक होगी 13 । तीसरी संख्या x प्लस 2 यानि 12 बराबर 14 आगे देखिए अन्तीम प्रश्न है इस कारव पत्रक का तीन क्रमागत विश्यम संख्याओं का योग 21 है तो तीनो संख्यां ग्यात कीजिए अब यहां विश्यम संख्या दिया है तो थोड़ा सा सावदा नहीं रखनी है तो माना कि तीनो तीन क्रिमाकत विश्यम संख्या विश्यम संख्या क्या होती है जैसे 1 मानेंगे तो 1, 3, 5 कितना अंतर होता है? 2 का अंतर होता है तो पहली संक्या X है तो दूसरी होगी X प्लस 2 और तीसरी होगी X प्लस 4, यहां ध्यान रखना है यहां आपने सही किया है तो आपका सवाल बिलकूल सही हो जाएगा, ठीक है, आगे देखिए X प्लस X प्लस 2 प्लस X प्लस 4 बराबर 21 दे रखा था यह हो जाएकर 3X प्लस 6 है क्योंकि 4 ओर 2 6 था 3X प्लस 6 बराबर 21 प्लस टीन एक्चिस बराबर 21-6, 3X बराबर 15, X बराबर 15 बटे 3 बराबर 5 चली यह ओगे है कारे पत्रक चोई-स पक्ष्रीवस्तूती एक चरवाली समीक्रन अधिगं मिंदुए आओ खेल खेले तो चली देखते हैं अमितिक प्रतिबावन विध्यारती उसके शिक्षक द्वारा कक्षा को एक समस्या दी गई है, वह इस प्रकार है, किसी संख्या कе 3 गुने में 7 जोडने पर 22 प्राप्त होता है, तो हम कैसे करेंगे माना कि एक संख्या X है, ठीके तो X में 3 का गुना करेंगे 3 X, फिर उसमें 7 जोडेंगे, तो 3 X प्लस 7 बराबर के आएगा लेकिन अभी इतनी से उल्टा सोचा है उसने 22 दिया गया तो पहले 22 को ले लिया अब यहां पर देखिए साथ जोड़ना था तो उसने साथ घटा दिया गटाने कब पंद्रा आ अब यह तीन का गुणा करना था तो उसने तीन का भाग कर दिया संख्या आगई 5 आटोमेटिक अब देखिए अमित की ने जो हल का तरीका अपना है उसी तरीके पर मिलकर चर्चा कीजिए कि आप इसके लिए दोनों फ्लोट चार्ट बना सकते हैं तो चलिए दोनों तरीके से बनाना है तो पहला देखिए कि तीगुने और गयारा का योग 32 से तो संख्या ग्यात एक्स उसका तीन गुना तीन एक्स ग्यारा का योग तीन एक्स प्लस ग्यारा तो 32 है हमने बना दिया अब देखिए अमित वाले तरीके से चलते हैं तो उसने क्या गिया 32 दे रखा है ठीके उल्टा चला है तो ग्यारा का जोड़ था तो माइनस ग्यारा कर दिया 21 आ गया फ साथ 6 जोड़ा था तो 6 घटा दीजिए चोपन आजएगा चोपन में 6 का भाग लगा दीजिए कि प्लस नहीं है ये भाग है ठीक है ये भाग 6 है छे का भाग लगाई तो 9 उतर आ जाएगा दीसरा देखिए एक संख्या की 1 बटा 3 में 4 घटाने पर संख्या 5 पराप्त होती है तो x है x का 1 बटा 3 x गुणा 1 बटा 3 तो x बटा 3 माइनस 4 बराबर 5 अब 5 में से प्लस 4 करेंगे 9 9 में 1 बटा 3 का भाग देंगे तो 27 आ जाएगा अब अन्तीम सवाल है चोथा यदि किसी संख्या के दुगूने में 11 घटा है जातो पर ठीक है 11 घटाया था हमने 11 जोड़ दिया 16 आ गया 16 में दो दो गुना किया था दो का भाग लगा दीजिए आट अक्तर आ जाएगा तो इस प्रकार आपका ही कारेपत्रक 25 भी कंपलीट हुआ आमने देखा 24-24 पाथीज का